नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपके यूटूब चैनल अमिट टेक्नलोजी में दोस्तों आपका होस्ट और दोस्त अमिद गोईल आपका स्वागत करता है दोस्तों माइक्रो सर्वेसिस के शिंखला में आज का हमारा टॉपिक है Oauth 2 हम देखेंगे कि यह क्या है और हमें इसको क्यों यूज करना चाहिए मुझे यह पक्का यकिन है दोस्तों कि आपने भले ही इस टर्मको ना सुना हो लेकिन इसको यूज कहीं न कहीं उसका उपियो कहीं किया हुआ है तो जैसे कि आपने कोई अप्लिकेशन डानलोड करी कर सकते हैं आप फेस्बुक से साइन अप कर सकते हैं उस अप्लिकेशन में जिससे आपका फटा फट साइन अप भी हो जाए और आपको उस पर्टिकलर एप्लिकेशन को अपना यूजर नेम पासवर्ट देने की जरूत ना पड़े तो यह शॉटकट आपको लगता होगा लेक दूसरा हमारा जो फेस्बुक गूगल की सबके पास जो सेक्यूरिटी प्रोविजन है वो हल्प करता है हमको कि हम यह जो वेबसाइट है थर्ड पर्टी वेबसाइट यह कुछ इंपोर्टन चीज़े हमारी ना ले सके क्योंकि दोस्तों कई बार क्या होता है कि आप जो पा तो आएए दोस्तों इसको हम आगे प्रैक्टिकली भी देखते हैं हम यह और समझ लेते हैं सरल शब्दों में कि बहई ओ और टू अगर पहले के जमाने में या अभी भी हमको यूज करना है जिससे हम सेक्यूरिटी कैसे दिख रही है आपको तो मैं छोटा से एक्जामपल कि मान लेज़े आपका कोई दोस्त है जो की इंटरनेट से भी नहीं है और वो चाहता है कोई फॉर्म भरना किसी आर्मी में जाना है उसको कहीं रेलवेस का फॉर्म भरना है या कुछ भी करना है तो वो फॉर्म भरके उसको उसको किसी वेबसाइट पर जाना है जो उसको सम तो आप पो लेंगे ठीक है ले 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 लिए उसके सारी इंफॉरमेशन लेकर आपने फॉर्म भरके सम्मिट कर दिया और उस आधार काट को उस बंदे को आपने अपने फ्रेंड को वापिस दे दिया तो इससे क्या हो गया दोस्तों कि थोड़ी देर के लिए आपने उसकी तो आप भले ही आप उसका information लेके कहीं चले हुई जाएं तो आप उसका गलतियों जो नहीं कर सकते हैं जब तक आप सामने वाला आपके हाथ में वह आदार काड आपकी फोटो के साथ ना देखें तो यही है दोस्तो ओ ओ आथ टू जो की हमको इस टाइप से मदद करता है तो दोस्तो अब हमारा दूसरा जो आपको समझ में आगया होगा आएए अब हम आगे देखते हैं और चलते हैं कैसे इसको यूज करना है तो ओ आथ कैसे काम करता है दोस्तो यह देखते हैं तो जस्ट मैं अपनी IR City artsThis Indian Railways Bank की website उस पर रोच ने करने के लिए क्योंकि मैं है इन इन रिजिस्टर करने क्यृड्रा जाता हूँ तो मैं यहाँ Πर गया और मैं उसको लोग इन करके मेद्ब पास समय क्या है और mandatory fields हैं तो मैं वो देख के परिशान हो जाता हूँ तब ही मुझे लगता है कि ऐसी वेबसाइट होती है जिस में मेरे को कम information भरना पड़ता और मेरा काम हो जाता तो आएए देखिए मैंने मेरे को एक website builder की application मिली है अब मैं इसमें चाहता हूँ कि मैं sign in करो तो sign up करने के लिए मुझे कुछ options देख रहे हैं दोस्तों जैसे Facebook से आप sign up कर लो Google से आप sign up कर लो तो दोस्तों यह जो मुझे options देख रहे हैं तो मैं बड़ा पुश हो गया कि चलो मुझे कम information भरनी होगी शायद तो मैं क्या करता हूँ दोस्तों Google Facebook से मैं इसको continue परता हूँ कि चलो मैं यहां से तो एक चीजिस में दोस्तों पक्का ध्यान रखिया आप कि यह जो highlighted part HTTPS यह जो है यह आपको ज्यान रखना है कि जब आप थर्ड पर्टी वेबसाइट से आप अपनी Facebook या Google पर जा रहे हैं तो वह जब जा रहा है तो वह HTTPS पक्का यूज करें वरना वह कोई क्लोन वेबसाइट है Facebook की या Google की जो कोई गलत आदमी यूज कर रहा है और आपसे वह information लेना चाहता है तो और अपनी main website भी देखें जिससे आप आ रहे हैं कि वह भी HTTPS secured हो तो दोस्तों आईए मैं Google Facebook के थ्रू लॉग इन करता हूँ और जिससे मुझे यूजर नेम पासवर्ड विक्स को ना देना पड़ी तो दोस्तों ये मैंने information Facebook की बहर दी तो दोस्तों देखें ये क्या बोल रहा है कि your name and profile picture and email address ये तीन चीज़े हैं वो विक्स को सिर्फ भेजेगा मेरा को यूजर नेम पासवर्ड कुछ भी भेजने क अगर मैं continue करता हूँ कि भाई तू Facebook से ये information ले ले और वो क्या करेगा वो एक token बेदेगा Wix को Facebook की वो token तू लेके request token तू आगे काम कर तो ये क्या हो गया ये information अब आप देखिए Facebook को मैंने दे दिये कि भाई तू Wix जो है वो Facebook से information ले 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 अभी आप देखेंगे तो ये विक्स की website में अभी आप Amit Technologies देख सकते हैं जो की आ गया है और जिसके तू आपने लॉग इन कर लिया है तो दोस्तो ये जो तो आप जब next time आप चाहा है तो लॉग आप कर दें जब आप next time लॉग इन करने की sign up करने की कोशिश करेंगे sign with Facebook तो वो क्या करेगा वो directly अभी आपको लॉग इन करवा देगा क्योंकि क्या आप गया है कि second time के लिए उसको access token मिल चुका है विक्स को Amit Technologies जो की Facebook से कि भाई तो next time मुझे फिर से username पासवर्ट डालने की ज़रुत ना पड़े तो दोस्तो ये उसको access token से फास्ट हो गया मा ये कि जो हमारा Wix.com है उसने Facebook में login करके आपको जो information चाहिए था वो मिल गई तो दोस्तो ये आप इसको भी रिस्टिक्ट कर सकते हैं implementation के तूप आपकी जो application होगी कि आप किसी particular service को कितनी देर के लिए आप application को उसको देना चाहते हैं तो वो भी आप time limit specify कर सकते हैं कि मुझ organization देना है किसी को एक गंटिक लिए देना है तो ये आप उस चीज के लिए भी अपना implementation उस ताइप सकते हैं तो दोस्तो ये आपने देखा कि Wix.com से मैंने login किया Facebook में आई ये Facebook में मैं जाके ये देखता हूं कि जो Wix.com है कि हम उसको भी कभी भी remove कर सकते हैं अपने हाँ से तो हाँ दोस्तो आपने जो authentication दिया है उस particular website को आप उसको जाके कभी भी वहां से अपने इससे हटा सकते हैं कि वही मुझे कितनी दिर तक उस particular application ये website को authentication देना है तो दोस्तो आप अगर देखेंगे Facebook में मेरे Facebook में जाके मैं देख रहा हूं कि ये जो auth 2K through मैंने Wix को permission दी थी कि मैं उसको देख सकता हूं, edit कर सकता हूं और किसी भी time पर जाके remove कर सकता हूं तो दोस्तो जब मैं remove कर दूँगा इसको तो वापेस मुझे जब फिर से मैं Wix से login करूँगा तो यहां पर ये भी option आ रहा है कि सारी delete जो करनी है post आपको भी कर सकते है Wix के पास अब वह सारी कीज़ें नहीं रहेंगी तो यह इतनी ज़्यादा security प्रोवाइड करता दोस्तों कि आपने अगर यहां से remove कर दिया दोस्तों तो यह बोलेगा Wix remote तो अब वो जो authentication हमने किया था वो वाला जो authentication है वापिस आपको विक्स के अंदर आप जब जाएंगे दोस्तों तो फिर से आपको पूरी information auth took के through फिर से आपको जब sign up करेंगे तो facebook फिर से बोलो आपका login पासवर्ट पूछेगा तो दोस्तों यह देखिए यह बहुत ही important feature है hope आपको समझ में आया होगा अगर कोई भी question हो तो please comment box में comment करि किया है तो अगर आपको कुछ भी question सवाल है कि इसका concept नहीं समझ में आया है तो please video को बार बार पीछे जाके देखिए समझेए बहुत important concept है आपके application जब भी आप बनाएंगे बहुत अच्छ ते काम आएगा और आपको इससे बहुत मदद मिलेगी तो hope आपने अगर subscribe नहीं किया तो please मेरे चैनल को subscribe कीजिए अगर आपको पसंद आए तो इसको like कीजिए और अपने करीबी दोस्तों जो की हिंदी भाशी प्रेमी दोस्त हैं उनको उनसे share कीजिए और please दोस्तों please keep learning keep growing जैहन